Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में मैं आज ऐसे टॉपिक पे बात करने वाला हूं जो इस टाइम पे सभी स्टूडेंट्स की बहुत बड़ी कंफ्यूजन है। अगर आपने सीयूईटी देने के बाद BA Programme में एडमिशन लिया है इस साल यानी कि 2022 में, तो चार साल की जो आपकी बीए है इसका पूरा स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है BA Programme का आपको बताने वाला हूं। MAJOR SUBJECT क्या है, माइनर क्या होता है, GE, AEC और इसके अलावा सेक सब्जेक्ट क्या होता है, VAC क्या होता है, ये सब आपको दिए गए होंगे चूज करने के लिए। तो आखिर इन सभी के बारे में क्या-क्या बातें आपको जाननी जरूरी है ये बता देता हूं। New एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से आपका कोर्स स्ट्रक्चर बताने वाला हूं। तो डीयू रेगुलर, एसओएल या ncweb, कहीं से भी आप हो, आप सभी के लिए वीडियो काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। उससे पहले आपको बता दूं कि अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मुझसे बात करने के लिए मेरा यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो अब मैं आपको स्ट्रक्चर बताता हूं जो यूजीसी ने अपना स्ट्रक्चर दिया है BA Programme के लिए semester 1 का। आपको मैं बता दूं तो इसमें सबसे पहले आपको यहाँ पे पेपर 1 दिया गया है, पेपर 2 दिया गया है, पेपर 3 दिया गया है। तो पेपर 1 में यहाँ पे ये बताया जाता है पेपर 1 जो है वो डीएससी 1 होगा आपका, ठीक है, और ये 4 क्रेडिट का होगा। इसमें लिखा है चूज एनी वन डिसिप्लिन या फिर any one subject given below and this subject will be your major. You have to choose your another different paper from the same subject, either from paper 2 और पेपर 3। अब यहाँ पे आपको ये बताया गया है कि आपका ये MAJOR SUBJECT जो होगा इनमें से किसी एक को आपको चूज करना होगा, ये आपका मेजर रहेगा। And you have to choose another different paper from the same subject, और सेम सब्जेक्ट का ही डिफरेंट पेपर आप या तो पेपर 2 से लेंगे या पेपर 3 से लेंगे। यानी कि अगर आपने यहां से ये मेजर लिया है अपना, ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, पेपर 2 और पेपर 3 में आपको देखना है, यहां से भी आप पॉलिटिकल साइंस का एक और अपना मेजर लेंगे। तो दो, अ, यहाँ पे मतलब आपको क्या करना है भाई, एक सब्जेक्ट यहाँ से आप और ले लोगे तो यहाँ से आपका क्या बन जाएगा कि मतलब पेपर 2 या पेपर 3 से एक सब्जेक्ट ले लोगे, सेम सब्जेक्ट जो आपने अगर मान लो यहाँ से हिस्ट्री लिया है तो यहाँ से भी आप हिस्ट्री लेंगे, तो ये तो आपके दो सब्जेक्ट हो जाएंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे जो पेपर 2 है उसमें लिखा हुआ है चूज अनदर माइनर पेपर और course from the same department और discipline subject that you have opted in paper 1 as major. समझ में आ गया आपको, यहां से आपको चुनना है, ठीक है, जो आपको बताया गया कि भाई एक अपना सब्जेक्ट यहां से ले लो, चाहे आप ले लो हिस्ट्री या पॉल साइंस ले लो या एजुकेशन अगर आपने लिया है तो आपको पेपर 2 या पेपर 3 में से, अ, आपको यहाँ पे एक और सब्जेक्ट यहाँ पे चुनना होगा, तो एक आप यहाँ से ले लोगे। फिर यहाँ पे आपका आता है, ठीक है, चूज अनदर पेपर और course from subject from department, ये मतलब कोई भी और यहाँ से आपको, अ, जो है मतलब अगर आप यहाँ पे देखें कि 1 और 2 को छोड़कर यहाँ से एक और लेना है आपको।
तो ये आपका पूरा स्ट्रक्चर रहने वाला है। आगे अगर मैं आपको बताऊं, GE जो है ये काफी सिंपल है, पेपर फोर होगा ये आपका, और इसमें से जो दिए गए सब्जेक्ट हैं किसी एक में आपको अपना जो है लेना है। और AEC के अंदर आपको एनवायरमेंटल साइंस दी गई है, ठीक है, ये आपको पढ़नी है। और सेक्स सब्जेक्ट की बात करें SEC की, तो SEC के अंदर आपको क्या दिया गया है भाई, अगर आप यहाँ पे अगर गौर करें तो आपको पता चलेगा कॉमर्स, इंग्लिश और हिंदी, यहाँ मतलब किसी भी एक सब्जेक्ट को आप चुन सकते हो। फिर आता है value addition course, value addition course में से भी आपको किसी एक सब्जेक्ट को चुनना है। तो आपको समझ में आ रहा है टोटल आपके सात पेपर रहने वाले हैं। अब इनमें से जो पूरा स्ट्रक्चर है वो मैंने आपको रीड करके बता दिया है। सब्जेक्ट्स की अगर हम बात करें तो इकोनॉमिक्स में आपको basic mathematics for economic analysis, education में बात करें तो basic concepts and ideas in education, English की बात करें तो इंडियन क्लासिकल लिटरेचर, हिंदी की बात करें तो हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास, हिस्ट्री की बात करें तो एंशिएंट सोसाइटीज, मैथमेटिक्स में elements of discrete mathematics, pol science के अंदर public administration in India, Sanskrit में संस्कृत पोएट्री और उर्दू में study of modern prose and poetry one. यहीं अगर पेपर टू देखें तो इसमें इकोनॉमिक्स में इंट्रोडक्शरी टू इंट्रोडक्टरी टू टू यहाँ पे अगर आप देखो माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है, इंट्रोडक्शन टू माइक्रो इकोनॉमिक्स ये आपका रहने वाला है। And those who have opted economic as major one in the paper one, अगर आपका मेजर पेपर वन इकोनॉमिक्स है तो ही आप इसको लें। एजुकेशन, ठीक है, ये आपको लेना है अगर आप लेना चाहें, अगर पीछे एजुकेशन लिया है। इंग्लिश ले सकते हो, introduction to literature, sorry introduction to literary studies, और हिंदी में है हिंदी सिनेमा और उसका अध्ययन, हिस्ट्री में है history of India from earliest time up to 300 CE, mathematics में है topics in calculus, pol science में introduction to pol theory, Sanskrit में संस्कृत ग्रामर और उर्दू में study of modern poetry one. फिर आपका पेपर थ्री आता है जो कि है आपका माइनर पेपर थ्री। सो इसके अंदर इकोनॉमिक्स में है principle of micro economics, those who have not opted economics as major, ठीक है। एजुकेशन के अंदर भाई ये जो है ये उनके लिए नहीं है जिन्होंने मेजर में अगर इकोनॉमिक्स लिया है। फिर उसके बाद आपका आता है English introduction to literary studies, Hindi में है हिंदी सिनेमा और उसका अध्ययन, हिस्ट्री में history of early India from earliest times up to 300 CE, mathematics में वही सेम आ जाएगा और पोल साइंस में भी वही सेम है, संस्कृत में संस्कृत ग्रामर और बाकी ये सेम हो जाएगा। तो अब मैं आपको बताऊं जी में आपको क्या मिल रहा है, इंग्लिश फ्लुएंसी वन, हिंदी भाषा और साहित्य, संस्कृत में बेसिक संस्कृत, उर्दू में study of study of development of Urdu, Punjabi में पंजाबी भाषा दा मुदला पधार। फिर उसके बाद पेपर फाइव जो है आपका AEC, इसमें आपको ईवीएस मिलेगी। पेपर सिक्स में आपको commerce finance for everyone, English communication in everyday life और हिंदी में है रंगमंच। फिर है VAC कोर्सेज, इसके अंदर इंग्लिश में आपको reading Indian fiction in India, sorry in English, और हिंदी में है भारतीय भक्ति परंपरा और मानव मूल्य, पोल साइंस में constitutional values and fundamental duties, Sanskrit में है yoga philosophy and practice. So ये आपका स्ट्रक्चर था BA Programme का।
अब ऐसा BA Programme आपका दिखेगा। अब अब जो आपने एडमिशन ले लिया है आपका, तो भाई जो कॉलेज आपको गूगल फॉर्म भी दे रहा होगा आपको सेलेक्ट करने हैं अपने सब्जेक्ट, तो आप इस पूरे टेबल को देख के अपना आराम से सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके आप जरूर बताएं आप किस कॉलेज से हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।